हेलो फ्रेंड्स, StudyTube में आप सभी का स्वागत है। तो आज हम देखने वाले हैं NTPC के प्रीवियस एग्जाम्स में पूछे गए जीके के 30 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को। तो मेरे साथ साथ आप भी देखते रहिएगा कि आप कितने इसमें से सही कर सकते हैं और अपने स्कोर को कमेंट बॉक्स में लिखना मत भूलिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है, जयपुर के जंतर मंतर का निर्माण किसने करवाया? तो इसका निर्माण करवाया था जयसिंह द्वितीय ने। जयसिंह द्वितीय ने। और आपको याद रखना है, जंतर मंतर जो जयपुर का जंतर मंतर है ये यूनेस्को द्वारा घोषित धरोहर स्थलों में से एक है। और यदि आपको जय जयसिंह द्वितीय के बारे में पढ़ना है तो आप डिस्कवरी ऑफ इंडिया, जिसे लिखा किसने है, पंडित जवाहरलाल नेहरू, उस बुक में काफ़ी डिटेल्स में इनके बारे में लिखा गया, आप पढ़ सकते हैं वहाँ से। उस देश का नाम बताएं जिसकी मुद्रा रुपया नहीं है। तो इसका सही आंसर होगा म्यांमार। म्यांमार की जो करेंसी है, मुद्रा है, वो है म्यांमार कयात, या उसे ही बोलते हैं बर्मीज कयात। बर्मा म्यांमार का ही नाम है। बांग्लादेश में प्रवेश करने के बाद गंगा की मुख्य शाखा को किस नाम से जाना जाता है? तो इसका सही आंसर होगा पद्मा नदी। किस नाम से जाना जाता है? पद्मा नदी के नाम से। और जो आपको जमुना ऑप्शन में नजर आ रहा है, ये जाना जाता है ब्रह्मपुत्र की मुख्य धारा, जो बांग्लादेश में प्रवेश करने के बाद जमुना के नाम से जानी जाती है। अगला प्रश्न है, निम्न में किसे बौना ग्रह कहा जाता है? तो प्लूटो को बौना ग्रह कहा जाता है। तो प्लूटो भी कभी हमारे सौरमंडल ग्रहों में से एक होता था, लेकिन इसे अपने कक्षा में सही से परिक्रमा नहीं करने के कारण इसे हटा दिया गया। तो आपको कमेंट बॉक्स में ये कमेंट करके बताना है कि प्लूटो को ग्रहों के श्रेणी से कब हटाया गया। हमारा अगला प्रश्न है, टीपू सुल्तान मस्जिद कहाँ स्थित है? तो ये स्थित है कोलकाता में। गीत अमर सोनार बांग्ला के लेखक कौन है? इसके लेखक है रविंद्रनाथ टैगोर। और आपको याद रखना है, अमर सोनार बांग्ला ये बांग्लादेश का राष्ट्रगान है और भारत का जो राष्ट्रगान है जनगण मन, उसे भी किस, आ, किसने लिखा है? रविंद्रनाथ टैगोर ने। और बंकिम चंद्र चटर्जी, इन्होंने क्या लिखा है? इन्होंने लिखा है भारत का राष्ट्रगीत वंदे मातरम। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, भारत के संविधान में कौन सा अनुच्छेद हिंदी को संघ राजभाषा का दर्जा प्रदान करता है? तो ये होगा अनुच्छेद 343, यानी कि अनुच्छेद 343। निम्न में कौन सा शहर नील नदी के तट पर स्थित है? तो इसका सही आंसर होगा सिकंदरिया, इन्हें अलेक्जेंड्रिया भी कहा जाता है। उसके बाद है, निम्न में कौन सी घाटी कोयला भंडार की बड़ी मात्रा के लिए जानी जाती है? गोदावरी घाटी। मुगल शासकों के बीच प्रचलित भाषा कौन सी थी? तो मुगल शासकों के बीच फारसी भाषा प्रचलित थी। अगला प्रश्न है, भारत का राष्ट्रीय खेल दिवस कब मनाया जाता है? तो इसे मनाया जाता है 29 अगस्त को। 29 अगस्त को। और आपको ध्यान रखना है कि जो भारत का राष्ट्रीय खेल दिवस है ये मनाया जाता है मेजर ध्यानचंद, जिन्हें हॉकी का जादूगर कहा जाता है, उनके जन्म दिवस के अवसर पे। भारतीय अंतरिक्ष कार्यक्रम के जनक कौन हैं? तो इनके जनक हैं डॉक्टर विक्रम ए साराभाई। बैडमिंटन का जाल केंद्र में कितना ऊंचा होता है? तो बैडमिंटन का जो जाल है वो केंद्र में 5 फुट ऊंचा होता है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, भारत के किसी राज्य की पहली महिला पहली छूटा हुआ यहाँ पे, पहली महिला मुख्यमंत्री कौन थी? तो इसका सही आंसर होगा सुचेता कृपलानी, जो कहाँ की मुख्यमंत्री बनी थी? उत्तर प्रदेश की। उसके बाद है भारत में राज्यपाल की नियुक्ति कौन करता है? तो आसान सा प्रश्न है, कौन करता है? राष्ट्रपति। अगला प्रश्न है 1905 में बंगाल विभाजन का आदेश किसके द्वारा दिया गया था? तो ये दिया गया था लॉर्ड कर्जन के द्वारा। पृथ्वी के अध्ययन को क्या कहा जाता है? पृथ्वी के अध्ययन को भूगर्भ शास्त्र कहा जाता है। वॉलीबॉल के खेल में प्रत्येक पक्ष में, ध्यान रखना है, प्रत्येक पक्ष में कितने खिलाड़ी होते हैं? कितने होते हैं? छह। हमारा अगला प्रश्न है, एक्सोबायोलॉजी किससे संबंधित है? तो एक्सोबायोलॉजी संबंधित है बाह्य अंतरिक्ष में जीवन यापन से। निम्नलिखित देशों में फुटबॉल किसका राष्ट्रीय खेल नहीं है? तो घाना, हंगरी, मॉरिशस, इन सभी देशों का फुटबॉल राष्ट्रीय खेल है, लेकिन अर्जेंटीना अर्जेंटीना का राष्ट्रीय खेल फुटबॉल नहीं है। आपको ध्यान ये रखना है कि अर्जेंटीना में फुटबॉल तो काफ़ी पॉपुलर है, लेकिन यहाँ का जो राष्ट्रीय खेल है वो क्या है? पीटो है। क्या है? पीटो। अगला प्रश्न है, दास वंश की स्थापना किसने की थी? तो दास वंश की स्थापना की थी कुतुबुद्दीन ऐबक ने। दास वंश को गुलाम वंश भी कहा जाता है, क्योंकि शुरू में लाइक इल्तुतमिश, बलबन ऐसे बड़े शासक भी क्या थे, किसी न किसी के गुलाम थे। यहाँ तक कि कुतुबुद्दीन ऐबक भी गुलाम था। तो चलिए आपको कमेंट बॉक्स में ये कमेंट करके बताना है कि कुतुबुद्दीन ऐबक किसके गुलाम थे। अगला प्रश्न है, कल्पना चावला अंतरिक्ष में किस यान से गई थी? तो ये गई थी कोलंबिया यान से। किस यान से गई थी? कोलंबिया यान से। अगला प्रश्न है, पुस्तक अग्नि की उड़ान, विंग्स ऑफ फायर के लेखक कौन है? तो इस पुस्तक के लेखक हैं डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, किस नदी को दक्षिण गंगा के नाम से जाना जाता है? गोदावरी। किस वर्ष भारत ने पहली बार राष्ट्रमंडल खेलों यानी कि कॉमनवेल्थ गेम, किसका? कॉमनवेल्थ गेम की मेजबानी की थी? इसका सही आंसर होगा सन 2010। और इसके साथ ही आपको याद रखना है कि 2018, इससे पहले जो कॉमनवेल्थ गेम हुई थी 2018 में, चूँकि NTPC का एग्जाम 2019 में होने वाला है, तो ये क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट होगा कि ये कहाँ खेला गया था। तो ये खेला गया था ऑस्ट्रेलिया के गोल्ड कोस्ट सिटी में, ऑस्ट्रेलिया के गोल्ड कोस्ट सिटी में। और इसके बाद जो अगला कॉमनवेल्थ गेम होने वाला है 2022 में, वो होने वाला है इंग्लैंड, इंग्लैंड के बर्मिंघम में। हमारा अगला प्रश्न है, स्वतंत्र भारत में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की पहली महिला अध्यक्ष कौन थी? तो इसका सही आंसर होगा इंदिरा गांधी। भगत सिंह को फांसी कब दी गई थी? तो वीर भगत सिंह को फांसी दी गई थी सन 1931 को। कैंटन टावर किस देश में है? तो कैंटन टावर चीन में स्थित है। उसके बाद है, भारत की स्वतंत्रता से पहले सबसे बड़ा सामंती राज्य कौन था? सबसे बड़ा सामंती राज्य था हैदराबाद। और स्वतंत्रता से पहले भारत में राज्यों की संख्या कितनी थी? सत्रह। उसके बाद मैसूर। चलिए मैसूर बताइए किस राज्य का पुराना नाम है? ये है कर्नाटक का। किसका? कर्नाटक का। और आज का हमारा अंतिम प्रश्न है, कलमकारी चित्रकला किस राज्य में आ, किस राज्य से संबंधित है? तो इसका सही आंसर होगा आंध्र प्रदेश। तो ये थे NTPC के एग्जाम में पूछे गए जीके के थर्टी इंपॉर्टेंट प्रश्न। Thank you so much.